दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हमारे aadhar card me konsa mobile number link है ये कैसे पता करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये नहीं पता होता है कि उनके aadhar card में आधार बनवाते समय कौन सा mobile number दिए थे, उनको यही नहीं पता रहता है और बाद में कभी जो है उस नंबर की ज़रूरत होती है तो वो भूल जाते हैं कि वो नंबर कौन सा था। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट दिखाने वाला हूं कि आपके aadhar card से कौन सा mobile number link है। और मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि aadhar card के पोर्टल की तरफ से पहले यहाँ पे पता चलता था, वहाँ पे एक ऑप्शन आता था जहाँ से आप aadhar card में कौन सा mobile number link है इजीली आप जान पाते थे। बाकी पिछले कुछ दिनों तक वो बंद था और दोबारा से अभी फिर से वो चालू हो चुका है। तो मैं यहाँ पे आपको सबसे पहले जो है आपको गूगल क्रोम को यहाँ पे ओपन करना होगा। तो यहाँ पे मैं गूगल क्रोम सबसे पहले ओपन करता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप अपने मोबाइल या लैपटॉप कहीं से भी ये चीज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आने के बाद यहाँ सर्च बार में सर्च करना होगा aadhar card। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने aadhar card लिख के सर्च करा और यहाँ पे जो ऑप्शन खुल के आई हुई है यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आधार, माई आधार पे यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ से इस वाले ऑप्शन को पहले यहाँ से कट कर देना है, यहाँ से क्रॉस। और उसके बाद नीचे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं वेरीफाई एंड आधार, आपको ऑप्शन दिख रहा है वेरीफाई एंड आधार। ये जो ऑप्शन है यहीं पे आपको क्लिक करना होगा आपके aadhar card से कौन सा mobile number link है इसके, इसे जानने के लिए। तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं बोल रहा है यहाँ पे सबसे पहले जो है आपका जो आधार नंबर है इसको यहाँ पे टाइप करना होगा और उसके बाद इस कैप्चा को यहाँ पे फिल करके प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार पे आपको क्लिक करना होगा। और यहाँ पे जब इन आधार नंबर को डाल के और यहाँ पे कैप्चा को फिल करके जब आप प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार पे यहाँ पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके aadhar card में कौन सा mobile number link है, ये सारी चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ के लास्ट का जो थ्री डिजिट है आप यहाँ पे देख सकते हैं वो चीज़ यहाँ देखने को मिल गया। यहाँ पे जो है इस तरीके से आप, आप अपने aadhar card में कौन सा mobile number link है पता कर सकते हैं। तो अगर आप वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks.